प्रिय विद्यार्थियों, आज हम जानेंगे संसद के विशेषाधिकार और संसद सदस्यों की या संसद की अवमानना के विषय में। जिस तरह से हमने कोर्ट के बारे में एक दिन व्यापक रूप से चर्चा की थी, जिसमें कोर्ट की अवमानना या कोर्ट को प्राप्त कुछ विशेष अधिकारों के बारे में चर्चा की थी। अगर कोर्ट की किसी कार्रवाई के बारे में मीडिया में या किसी अन्य व्यक्ति द्वारा किसी प्रकार की कोई टिप्पणी की जाती है, जिसके बारे में कोर्ट को यह लगे कि वो गलत, दुर्भावनापूर्ण ढंग से की गई है <clears throat> या उसमें तथ्य गलत हैं या कोई इस तरह की बात है जो कि स्वीकृति नहीं है जिसके बारे में जिसको लिखा जाना या कहा जाना, तो वो कोर्ट की अवमानना के रूप में लिया जाता है। उसी तरह के विशेष अधिकार संसद को भी प्राप्त हैं, संसद को और राज्यों में विधानमंडलों को। तो संसद की कार्रवाई जब चल रही होती है और संसद की कार्रवाई के विषय में जब पत्रकारों द्वारा समाचार प्रसारित प्रकाशित किए जाते हैं, उसके बारे में बहुत सावधान रहने की जरूरत पड़ती है, क्योंकि संसद को, संसद सदस्यों को, खासकर संसद के अंदर उनके द्वारा दिए गए वक्तव्यों के लिए विशेष अधिकार प्राप्त है। अनुच्छेद 105, 105 और 194 में इनके बारे में विस्तृत विवरण दिया गया है। तो हम ये कह सकते हैं कि हमारे देश में जो अभिव्यक्ति की आज़ादी है, जो हर व्यक्ति को मिली है, जो कि बराबर है हर एक के लिए, किसी के लिए कम या ज़्यादा नहीं है, लेकिन संसद सदस्यों को संसद के भीतर जो अभिव्यक्ति की आज़ादी है वो एक आम और साधारण व्यक्ति को मिली हुई आज़ादी से बहुत ज़्यादा है। ये माना जाता है कि संसद में जो भी चर्चा होती है वो व्यापक देश हित, राष्ट्र हित के लिए की जाती है। संसद के अंदर सदस्यों को तरह तरह से अपने विचार रखने, तर्क रखने, प्रश्न पूछे जाने, ध्यानाकर्षण प्रस्ताव रखे जाने, किसी विषय में कोई जानकारी मांगे जाने, देश में कहीं कोई समस्या हो तो उसको उठाए जाने, इस तरह के तमाम बातों का अधिकार प्राप्त है। और यह माना जाता है कि संसद में जो चर्चा की जाती है वो चर्चा देश के हित के लिए की जाती है, न कि किसी व्यक्तिगत हित के लिए। और अगर संसद के भीतर किसी संसद सदस्य के सद के आचरण, उसके द्वारा रखी गई किसी बात बात किसी वक्तव्य या इन सब की अगर कोई आलोचना की जाती है तो वो संसद की, संसद सदस्य की अवमानना के दायरे में आ जाती है और उसमें बाकायदा सजा का प्रावधान है। और खास बात यह है कि इस सजा को स्वयं संसद द्वारा ही तय किया जाता है। संसद द्वारा एक पंद्रह सदस्यीय समिति बनाई गई है। वो समिति इस बात को तय करती है कि किसी प्रकरण में, किसी मामले में संसद की अवमानना शिकायत मिलने पर वो जांच करती है कि संसद की अवमानना हुई है या संसद के किसी विशेषाधिकार का हनन हुआ है, तो उस मामले में संबंधित व्यक्ति को सजा दी जा सकती है। अब यह किस तरह के मामलों में संसद की अवमानना हो सकती है? उदाहरण के लिए संसद के भीतर किसी संसद सदस्य द्वारा चर्चा में कोई बात कही गई है, और मीडिया में उस बात की आलोचना की जाए कि संसद के भीतर उस संसद, उस सांसद द्वारा जो बातें कही गई वो गलत थी या उसकी आलोचना की जाए तो वो अवमानना के दायरे में आ जाता है। भले ही संसद के भीतर आपने देखा होगा बहस में और चर्चा में कि सदस्य एक दूसरे की बात पर टोका टोका टाकी करते हैं, उसकी बात को काटते हैं, उसको गलत ठहराते हैं, उसके बारे में ये कहते हैं कि यह झूठ बोल रहे हैं या गलत बात या गलत तथ्य प्रस्तुत कर रहे हैं, वहाँ सब कुछ कहा जाता है। लेकिन मीडिया में अपनी तरफ़ से कोई इस तरह का विश्लेषण नहीं कर सकता कि संसद सदस्य द्वारा संसद के भीतर कही गई बातें गलत थीं या उसके द्वारा दिए गए तथ्य गलत थे या उसके द्वारा की गई टिप्पणियाँ गलत थीं या उनकी कोई आलोचना की जाए। यह आलोचना करने का अधिकार मीडिया या किसी अन्य व्यक्ति को नहीं है। अब इसका कारण यह है कि संसद के भीतर जब बहस चलती है तो बहुत सारे ऐसे संवेदनशील मामले भी होते हैं जिनके बारे में आरोप प्रत्यारोप होते हैं, जिनके बारे में तरह तरह की बातें कही जाती हैं और बहुत सारे से पक्ष अलग अलग पार्टियों द्वारा अलग अलग व्यक्तियों द्वारा अलग अलग संसद सदस्यों द्वारा रखे जाते हैं। इनको रखे जाने के पीछे मूल उद्देश्य यही माना जाता है कि वो उस समस्या के निराकरण के बारे में चर्चा के दौरान कही गई बातें हैं या देश के लिए कोई बेहतर नीति बनाने के दौरान कही गई बातें हैं, इसलिए उनको आलोचना से परे रखा गया है। वो बात अलग है कि सरकार उनसे सहमत हो या न हो, विपक्ष उनसे सहमत हो या न हो। इस बात की रिपोर्टिंग तो की जा सकती है कि किसी व्यक्ति द्वारा जो बातें कही गई उसके प्रति दूसरी पार्टी का क्या जवाब था या क्या रवैया था, लेकिन अपनी तरफ़ से उस बात को यह नहीं कहा जा सकता कि वो गलत थी। इसके अलावा बहुत बार संसद के अंदर जब बातें संसद सदस्य अपनी बातें रख रहे होते हैं तो कई बार जिसे कहते हैं कि स्लिप ऑफ़ टंग या कई बार जानबूझ करके भी उनके द्वारा कोई गलत बातें, गलत शब्द या गलत तथ्य रख दिए जाते हैं या कोई इस तरह की टिप्पणी कर दी जाती है जो कि अशोभनीय मानी जाती है। और उस समय पर अध्यक्ष द्वारा हस्तक्षेप करके उस सदस्य को टोका जाता है और कई बार ये होता है कि अध्यक्ष कहते हैं कि साहब इस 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 चीज़ को संसद की कार्यवाही में शामिल न माना जाए। अब अगर किसी संसद सदस्य द्वारा कोई बात कही गई है, ऑन रिकॉर्ड है, लेकिन अध्यक्ष द्वारा यह कहा गया है या व्यवस्था दी गई है कि इसको रिकॉर्ड में न लिया जाए, तो वो बात ऐसी मानी जाती है कि जैसे वो कही ही नहीं गई, यानी कि उस बात को संसद के भीतर कहा हुआ ही नहीं माना जाता। अब अगर कोई मीडिया संस्थान या कोई पत्रकार उस उस टिप्पणी को प्रकाशित करता है कि उस सदस्य द्वारा यह टिप्पणी की गई, तो वो अवमानना के दायरे में आ सकता है। अब इसमें दो बातें हैं। ये तो कहा जा सकता है कि उस सदस्य द्वारा <clears throat> कहे गई कुछ बातों को अध्यक्ष ने संसद की कार्रवाई में शामिल करने से मना कर दिया, ये तो कहा जा सकता है, लेकिन वो बातें क्या थीं ये नहीं कहा जा सकता। जब आप समाचार नियमित रूप से पढ़ते होंगे, समाचार पत्र, टीवी चैनल देखते होंगे, तो बहुत बार आपने ऐसा देखा होगा कि संसद में संसद सदस्यों द्वारा, मंत्रियों द्वारा, यहाँ तक कि प्रधानमंत्री द्वारा तक भी कभी कही गई कोई बातें संसद अध्यक्ष के अध्यक्ष द्वारा अशोभनीय मानी गई और उन टिप्पणियों को हटाया गया है। अब एक बात अलग है कि आजकल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के दौर में जब संसद की कार्रवाई लाइव दिखाई जाती है, उस समय पर बहुत सी बातें ऐसी हैं जो लाइव कार्रवाई के दौरान प्रसारित हो भी जाती हैं। लेकिन क्योंकि वो प्रसारण संसद की अनुमति से ही चल रहा होता है, इसलिए वो अवमानना की श्रेणी में नहीं मानी जाती। लेकिन अगर बाद में रिकॉर्डेड कोई न्यूज़ दिखाई जाती है जो कि लाइव ना दिखाई गई हो, उस समय पर इस बात का ध्यान रखना ज़रूरी है कि जिस टिप्पणी को अध्यक्ष द्वारा हटा दिया गया है, उस टिप्पणी को ना दिखाया जाए, भले ही वो टिप्पणी लाइव में दिखाई जा चुकी हो। इसके अलावा संसद सदस्य, विभिन्न पार्टियों के लोग जनसभाओं में या संसद से बाहर तमाम तरह की बातें करते हैं, जिसमें तमाम तरह के आरोप लगाए जाते हैं, दूसरी पार्टियों पर, दूसरे सदस्यों पर, दूसरे लोगों पर आरोप लगाए जाते हैं। उस समय पर अगर उनके द्वारा कोई इस तरह की बात कह दी जाए जिसे कोई दूसरा व्यक्ति अपनी अवमानना के रूप में ले ले या उस बात को दुर्भावनापूर्ण का हुआ माना जाए, तो वहाँ पर उस संसद सदस्य के अधिकार एक आम आदमी के बराबर हो जाते हैं। उसकी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता सेक्शन 19(1 के द्वारा ही निहित की जाती है, उसी के द्वारा तय की जाती है और उसके ऊपर अवमानना का या डिफेमेशन का केस चल सकता है। कोई दूसरा व्यक्ति जिसके बारे में वो टिप्पणी की गई है वो उसके खिलाफ डिफेमेशन का, मानहानि का मुकदमा कर सकता है। बहुत से मौकों पर आपने देखा होगा कि बहुत सारे से ऐसे नेता हैं जो संसद के सदस्य हैं और उनके खिलाफ मानहानि के मुकदमे कोर्ट में चल रहे हैं। कुछ मामलों में किसी ने क्षमा मांग ली, कुछ मामले में मुकदमे चल रहे हैं, कुछ मामलों में फैसला आना बाकी है, लेकिन बहुत सारे से लोग इसके दायरे में हैं। अब यहाँ पर अंतर बड़ा बारीक है। यदि उस व्यक्ति द्वारा, उस संबंधित संसद सदस्य द्वारा वही बात लोकसभा के भीतर कही गई है तो उसको डिफेमेशन के दायरे में नहीं लिया जा सकता। और वही सेम बात जब संसद के बाहर कही जाती है तो मानहानि के दायरे में आ सकती है। इससे स्पष्ट होता है कि ये जो स्वतंत्र, अतिरिक्त स्वतंत्रता अभिव्यक्ति की मिली हुई है संसद सदस्यों को, वो केवल संसद के भीतर के लिए मिली हुई है। तो इस तरह की टिप्पणियों को करने से हमेशा बचना चाहिए कि जिसमें संसद के संसद सदस्य द्वारा संसद के भीतर कही गई किसी बात को दुर्भावनापूर्ण ठहराए जाने का प्रयास किया जाए, या उसके तथ्यों को गलत साबित करने का प्रयास किया जाए, या उसके आचरण पर उंगली उठाई जाए, या उसकी विश्वसनीयता पर संदेह किया जाए, या कुल मिला के संसद की ही विश्वसनीयता को कटघरे में खड़ा किया जाए। इस तरह के अगर समाचार होते हैं तो सीधे सीधे संसद की अवमानना के दायरे में आते हैं और इनमें बाकायदा सजा का प्रावधान है। खास बात यह है कि संसद की अवमानना संबंधी नियम जो हमारे देश में है वो आज तक भी पूरी तरह से परिभाषित नहीं है और पूरी तरह से उनको लिपिबद्ध नहीं किया किया जा सका है। इन मामलों में जब संविधान लागू हुआ था हमारे देश में 26 जनवरी 1950 को, उस दिन ब्रिटिश के हाउस ऑफ कॉमन्स में जो व्यवस्था थी उस व्यवस्था के अनुरूप उनको देखा जाता है। लेकिन इसका एक दूसरा जिसे दुष्परिणाम कहा जाना चाहिए वो यह है कि पूरी तरह से परिभाषित न होने के कारण संसद की अवमानना संबंधी अधिकार जो है वो असीमित हो गए हैं।
वो इस समय पर असीमित हैं, क्योंकि उनकी कोई सीमा तय की नहीं गई है। और इसका कई बार कई राजनेताओं ने अनुचित लाभ उठाते हुए संसद के बाहर उनके द्वारा कहे गए वक्तव्यों पर पत्रकारों द्वारा जो टिप्पणियाँ की गई, उनको भी संसद की अवमानना या अपनी संसद सदस्य की अवमानना के रूप में लेकर के उनके खिलाफ कार्रवाई की है और उन्हें जेल तक भेजने की कई बार धमकी दी है और कई बार भेज भी दिया है। जब हम संसद की अवमानना की बात कर रहे हैं तो उसमें विधानमंडलों की अवमानना वाली बात शामिल है, क्योंकि दोनों जगह के अधिकार एक ही समान है। वहाँ संसद के भीतर जिस प्रकार के अधिकार प्राप्त हैं, वही उसी प्रकार के अधिकार विधानमंडलों के भीतर भी प्राप्त हैं। अब संसद की जब कार्रवाई का प्रकाशन किया जाता है, संसद की कार्रवाई के प्रकाशन के संबंध में भी संसद में नियम बनाए गए हैं। और 1956 में 1956 में संसद की कार्रवाई प्रकाशन एवं संरक्षण अधिनियम बनाया गया था। उसके तहत संसद की कार्रवाई का अधिकार केवल संसद को ही था। लेकिन धीरे धीरे समय बीतने के साथ इनमें परिवर्तन किया गया। 1977, 1978 में जब चालीसवां संविधान संशोधन हुआ, उसके बाद संसद की कार्रवाई के प्रकाशन में कुछ ढील दी गई है। लेकिन इस ढील के साथ यह बात अपनी जगह है कि उस प्रकाशन में कोई दुर्भावना नहीं होनी चाहिए। उसका प्रकाशन संसद की कार्रवाई के बिल्कुल अनुरूप होना चाहिए, जिस प्रकार से कार्रवाई चली है उसी प्रकार से होनी चाहिए। उसमें कोई गलत तथ्य पेश ना किए गए हों, उसमें कोई दुर्भावनापूर्ण या गलत बातें ना कही गई हों, उसमें एक संसद सांसद द्वारा कही गई बातों को दूसरे सांसद द्वारा कहा गया न दर्शाया गया हो, या जो बातें कही ही नहीं गई हैं उनके बारे में कुछ लिखा गया हो, तो ये सारी बातें अभी भी अवमानना के दायरे में आती हैं। 1956 का जो मूल एक्ट है, उस एक्ट को फिरोज गांधी एक्ट भी कहा जाता है। इस एक्ट के तहत इन बातों की व्यवस्था की गई है। इसके अलावा प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा भी बहुत सारे से बिंदु रखे गए हैं, जिन जिनमें जिनका मुख्य उद्देश्य यही है, जिनमें मूल बातें यही हैं कि बातों को तोड़ मरोड़ कर न रखा जाए, गलत तथ्य प्रस्तुत न रखे जाएं, किसी संसद की सदस्य की आलोचना न की जाए संसद के भीतर के उसके कृत्यों के लिए, उसकी बातों को दुर्भावनापूर्ण न बताया जाए, या संसद के अधिकारों पर या संसद के द्वारा किए जा रहे कार्यों के बारे में कोई संदेह की स्थिति पैदा न की जाए। अब अगर मान लीजिए इस सब के बावजूद भी किसी मामले में संसद की या संसद सदस्य की अवमानना का आरोप किसी व्यक्ति पर लगता ही है, तो उसको सजा क्या दी जा सकती है? पहली बात तो है कि उसको सजा देने का अधिकार संसद को ही है, और दूसरी बात कि वो व्यक्ति पूरी तरह से अपने निष्पक्ष होने के बारे में या अपने पक्ष को पूरी तरह से रख भी नहीं सकता संसद के सदस्य समक्ष। जो संसदीय समिति पंद्रह सदस्यीय सदस्य समिति है, विधानमंडलों में दस सदस्यीय समिति होती है, वो समिति तय करती है कि क्या सजा दी जानी चाहिए। मुख्यतः इन सजाओं में अगर मान लीजिए कि जो आपके द्वारा टिप्पणी किसी पत्रकार के द्वारा की गई है वो बहुत ज़्यादा गंभीर नहीं मानी जाए तो उसे क्षमा मांग लेने पर भी माफ़ कर दिया जाता है। या अध्यक्ष द्वारा या राज्यसभा के सभापति द्वारा उसको फटकार लगाई जा सकती है। कई मौकों पर जब तक सत्र चलता है तब तक के लिए उसको जेल भेजे जाने की व्यवस्था भी है। पंद्रह दिन के कारावास के लिए उसको भेज, जेल भेजा जा सकता है या जिस दिन संसद की कार्रवाई चल रही हो उस कार्रवाई के दिन तक के लिए उसको जेल में भेजा जा सकता है। इसमें एक खास बात और भी है कि संसद की अवमानना केवल आम लोगों द्वारा ही नहीं की जाती, बल्कि संसद सदस्यों द्वारा भी की जा सकती है। वहाँ वे भी इसके दायरे में आते हैं। अगर उनके द्वारा संसद की अवमानना का मामला किसी के द्वारा दूसरे सदस्य द्वारा रखा जाए, उसकी भी जाँच की जा सकती है और उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जा सकती है। इसके अलावा संसद को बहुत सारे से दूसरे अधिकार प्राप्त हैं, जिनमें से एक मुख्य है कि गुप्त अधिवेशन बुलाना। अगर संसद कोई गुप्त अधिवेशन बुलाती है तो उस कार्रवाई का प्रकाशन या प्रसारण नहीं किया जा सकता। यदि इसका प्रसारण किया जाए तो अवमानना के दायरे में आ जाता है। दूसरी बात इस, इसके साथ में यह है कि गुप्त अधिवेशन के अलावा कोई संसदीय समितियों की कोई कार्रवाई है जो कि संसदीय पटल पर रखी जानी है। संसदीय समितियों द्वारा किसी संबंधित विषय पर कोई रिपोर्ट अपनी संसद के पटल पर प्रस्तुत की जानी है और उससे पहले ही अगर उसका प्रकाशन कर दिया जाए समाचार के रूप में या किसी अन्य रूप में तो संसद की अवमानना माना जाता है। जिस तरह से बजट को आप देखते हैं कि बजट एक गोपनीय दस्तावेज़ होता है और बजट जब तक संसद के पटल पर नहीं रख दिया जाता, उससे पहले अगर उसकी कोई बातें समाचार पत्रों में दे दी जाए तो वो पूरी तरह से संसद की अवमानना माना जाएगा। इसके अलावा संसद सदस्यों को यह अधिकार प्राप्त है कि अगर उनके खिलाफ कोई सिविल मामला चल रहा है किसी न्यायालय में तो संसद का अधिवेशन चलने से 40 दिन पहले और अधिवेशन समाप्त होने के 40 दिन बाद तक उनको गिरफ़्तार नहीं किया जा सकता। यह माना जाता है कि 40 दिन पहले से वे उसकी तैयारी करते हैं संसद में सत्र की और 40 दिन बाद वो उसके निष्कर्षों का अध्ययन करते हैं 40 दिन बाद तक। उस अवधि में उन्हें गिरफ़्तार नहीं किया जा सकता। लेकिन आपराधिक मामलों में या कोर्ट की अवमानना के मामलों में उनको सत्र के दौरान भी गिरफ़्तार किया जा सकता है। संसद परिसर के बाहर से उनको इन दो मामलों में गिरफ़्तार किया जा सकता है, उनके खिलाफ सम्मन होने पर। कोर्ट का सम्मन अगर उनके खिलाफ है तो इन दोनों मामलों में गिरफ्तारी की जा सकती है। लेकिन अगर कभी संसद का सत्र चल रहा हो और संसद सदस्य संसद परिसर के भीतर हो और उन्हें गिरफ़्तार किया जाना बहुत आवश्यक हो तो उसके लिए लोकसभा अध्यक्ष या राज्यसभा के सभापति की स्वीकृति की आवश्यकता होती है। उसके बगैर पुलिस संसद के भीतर कार्रवाई नहीं कर सकती है। तो ये कुछ बातें हैं जो संसद की अवमानना या संसद को प्राप्त विशेष अधिकारों के बारे में है। जब कभी भी रिपोर्टिंग की जाती है तो इन इन अवमानना संबंधी नियमों और इन विशेषाधिकारों का ध्यान रखा जाना आवश्यक है।